मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों आईकू ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूं। मॉडल नंबर है iQOO Z9 5g। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है iQOO Z9 5g। Device में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं iQOO Z9 5g को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। और मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट किसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप iQOO Z9 5g को अनलॉक कर पाएंगे, यानी कि इसका pattern, pin या password lock रिमूव कर पाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा डिवाइस पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे तो आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पावर ऑफ हो जाए तो आपको करना क्या है, ये जो वॉल्यूम अप बटन है और ये पावर अनलॉक बटन, आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकंड के लिए। ओके, फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे आईकू का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी और आईकू का लोगो दिखेगा ना, आपको तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेनी है। ओके, इतना करने के बाद आप देखेंगे आपकी device totally fast boot mode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करके रखें और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। ओके, डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिए, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आपको फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखना है। तो ये देखिए, इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। ध्यान रहे डिवाइस जैसे ही ऑन होगी दोनों बटन से फिंगर हटा लेनी है। आपने देखा दोस्तों, डिवाइस जैसे ही ऑन हुई मैंने दोनों बटन से फिंगर हटा ली और फाइनली हमारी device totally fast boot mode पर एक्टिव हो चुकी है। ऊपर की तरफ देखिए लिखा है iQOO 5G fast boot और नीचे की तरफ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, रिबूट और recovery mode. तो डिवाइस फास्ट बूट मोड पर एक्टिव हो गई। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। आपको दोस्तों डिवाइस को अनलॉक करना है, इसलिए आपको करना क्या होगा, डिवाइस को सबसे पहले रिकवरी मोड पर एक्टिव करना होगा, यानी कि आपको जाना होगा रिकवरी मोड वाले ऑप्शन पे। तो इसके लिए वॉल्यूम डाउन बटन को आप एक बार प्रेस करिए, आप चले आएंगे रिकवरी मोड वाले ऑप्शन पे। अब यहां पे आने के बाद आपको ओके करना है। तो ओके करने के लिए आप पावर बटन को प्रेस करेंगे। तो यहां पे मैंने पावर बटन को प्रेस किया। अब जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया दोस्तों, तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस यहां पे रिबूट हो जाएगी। कुछ सेकंड तक वेट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपकी डिवाइस कंप्लीटली रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी।
और ये लीजिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से रिकवरी मोड पर एक्टिव हो चुकी है। ऊपर की तरफ देखिए लिखा है iQOO 5G recovery और नीचे की तरफ रिकवरी के सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। ओके, तो दोस्तों डिवाइस रिकवरी मोड पर एक्टिव हो गई। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसका pattern, pin या password lock ब्रेक करना है। तो यहां पे ध्यान देंगे, एक ऑप्शन है क्लियर डेटा का, आपको सिंपली क्लिक करना होगा क्लियर डेटा पे। जैसे ही क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे तो यहां पे आपको दो न्यू ऑप्शन दिखेंगे। तो अभी आपको क्लिक करना है दोस्तों लास्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि क्लियर ऑल डेटा पे। तो यहां से मैंने क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक किया। अब जैसे ही मैंने क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक किया तो यहां पे देखिए मैसेज आ गया, ऊपर की तरफ लिखा है क्लियर ऑल डेटा और यहां पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, कैंसल और ओके। तो फाइनली आपको क्लिक करना है ओके पे। तो यहां से मैंने ओके पे क्लिक किया और ये देखिए क्लियरिंग डेटा, ये प्रोसेस होने लगा। वेट करिए ये प्रोसेस कंप्लीट होने तक। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा तो क्लियर्ड ऑल डेटा क्लियर्ड का मैसेज आ जाएगा। और ये देखिए दोस्तों प्रोसेस कंप्लीट हुआ, आप ऊपर की तरफ देखिए क्लियर्ड ऑल डेटा क्लियर्ड का मैसेज आ गया। तो दोस्तों ऑल डेटा क्लियर्ड का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो चुकी है। तो अभी आपको करना क्या है, अब दोस्तों यहां से आपको रिटर्न जाना है रिकवरी मोड वाले ऑप्शन पे। तो रिटर्न जाने के लिए आप सिंपल यहां रिटर्न पे क्लिक करें। अभी देखिए हम क्लियर डेटा वाले ऑप्शन पे हैं, अभी हमको जाना है रिकवरी वाले ऑप्शन पे। तो बैक जाने के लिए ऊपर की तरफ देखिए ये एरो है, आप सिंपल इस एरो पे क्लिक करें और ये देखिए हम आ चुके हैं रिकवरी वाले ऑप्शन पे। तो दोस्तों ऑल डेटा क्लियर का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी अनलॉक हो गई। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा रिस्टार्ट पे। यहां पे देखिए दो ऑप्शन है, पावर ऑफ और रिस्टार्ट। तो हमने क्लिक किया रिस्टार्ट पे। जैसे ही मैंने रिस्टार्ट पे क्लिक किया तो यहां पे देखिए रिस्टार्ट your phone और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसल और ओके। तो फाइनली आपको क्लिक कर देना है ओके पे। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस iQOO Z9 5g यहां पे रिबूट हो जाएगी। डिवाइस रिबूट हो गई ना। अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने तक, यानी कि चालू होने तक। जब डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो जाएगी। इस video में मैंने आपको बता दिया iQOO Z9 5g को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। तो दोस्तों एक रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। और दोस्तों अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे-बैठे अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिवाइस रिबूट हुई है, अभी आपको मैक्सिमम एक मिनट तक वेट करना है। डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव होगी तो आप देखेंगे आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा।
और ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस रिबूट हुई और डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। तो चलिए कंप्लीट सेटअप करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा स्टार्ट पे। यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां देखिए छोटा सा बॉक्स है, आप इस बॉक्स को चेक करें। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन दिखेगा, सेटअप ऑफलाइन पे आप क्लिक करें। यहां से सिंपल आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहां देखिए मोर का ऑप्शन आया तो आप मोर पे क्लिक करें। एक्सेप्ट आ गया, आप इस पे क्लिक करें। सेट अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया तो यहां से चाहे दोस्तों तो आप फिर से अपने डिवाइस में pattern, pin, password, face या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया। यहां से सिंपल आप एग्री पे क्लिक करें। यहां से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर से आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। Congratulation, your phone is ready. नीचे की तरफ आपको मिलता है गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस iQOO Z9 5g पूरी तरह से अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। और दोस्तों आप देख सकते हैं अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था iQOO Z9 5g को अनलॉक करने का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर, लाइक, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching this video.